नमस्कार, kashish news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। चर्चा है कि शराबी अब जुर्माना देकर छूट जाएंगे। जी हां, जुर्माना देकर छूट जाएंगे, जेल उन्हें नहीं भेजा जाएगा। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, शराबबंदी कानून में संशोधन की बात होने लगी है और इसका मसौदा भी तैयार किया जा रहा है। तो बड़ी खबर है bihar के सियासी गलियारे से, जिस तरह से शराबबंदी को लेकर लगातार किचकिच मची हुई है। नालंदा में जो कांड हुआ, नालंदा में जहरीली शराब पीने से तेरह लोगों की मौत हो गई, अभी भी कई लोग बीमार हैं। इस बीच ये बड़ी खबर आ रही है, आपको बता रहे हैं, जिस तरह से इस कांड के बाद बीजेपी भी आ गई नीतीश कुमार के खिलाफ। बीजेपी ने भी कई सारी बातें सुनाई, खरी खोटी सुनाई और कहा कि इस कानून में की समीक्षा होनी चाहिए, जिद करने से कुछ भी नहीं होगा। उधर जीतन राम मांझी, हम के हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और सहयोगी एनडीए के, उन्होंने कहा नीतीश कुमार जी को इसे प्रतिष्ठा का सवाल नहीं बनाना चाहिए। केंद्र में जिस तरह से पीएम मोदी ने कृषि कानूनों को वापस लिया, bihar में नीतीश कुमार को भी शराबबंदी कानून को वापस लेने के लिए सोचना होगा। ये बातें उन्होंने कही, समीक्षा की बात उन्होंने भी कर दी। इधर दो सहयोगी दलों ने आग दिखाई, उधर कोर्ट ने फटकार लगा दी। कोर्ट ने भी लगातार, कोर्ट के तरफ से भी जो आया बयान, कोर्ट की तरफ से जो <clears throat> टिप्पणी की गई, उसमें कहा गया कि जिस तरह से शराबबंदी कानून की वजह से लगातार कोर्ट पर इन तरह इस तरह के मामलों का बोझ बढ़ता चला जा रहा है। जो शराबबंदी कानून के तहत जो मामले आ रहे हैं उसकी वजह से कोर्ट <clears throat> का काम जो है बाधित हो रहा है। कुछ इस तरह का बयान आया। उसके बाद अब सरकार इस कानून में समीक्षा कर रही है। जी हाँ, खबरें आपको बताएं, जिस तरह से मद्य निषेध विभाग ने अब इस कानून की समीक्षा की शुरुआत कर दी है और अब एक नया मसौदा तैयार किया जा रहा है। कानून में ढील देने की <clears throat> का प्रयास किया जा रहा है। आपको पूरी बात बताएं कि इन तमाम लोगों की फटकार के बाद, इन तमाम दलों की घेराबंदी के बाद अब जो है मद्य निषेध विभाग ने शराबबंदी कानून में संशोधन के लिए तैयारी शुरू कर दी है। प्रावधानों को लेकर सजा के जो प्रावधान है उसमें संशोधन की तैयारी चल रही है। खबरें आपको बता रहे हैं, विभाग ने संशोधन प्रस्ताव को सहमति के लिए फिलहाल गृह विभाग के पास भेजा है। अपराध की गंभीरता के आधार पर केवल जुर्माना, जेल या फिर दोनों का दंड मिल सकता है। साधारण मामलों में राहत देने पर विचार चल रहा है। गृह विभाग से सहमति मिलने के बाद इसे जो कानून विभाग है से सलाह और मुख्यमंत्री से सहमति के बाद कैबिनेट में लाया जाएगा। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, शराबबंदी कानून में जिस तरह से सहयोगी दल भी बार बार समीक्षा की बात कर रहे थे, कोर्ट ने फटकार लगाई, विपक्षी दल तो लगातार घेर ही रहे थे, उसके बाद अब cmnitish कुमार बैकफुट पर नजर आ रहे हैं। संशोधन किया जा रहा है, सजा में कानून के जो प्रावधान है उसमें संशोधन किया जा रहा है, आपको बताएं। और इसे <coughs> इसका जो प्रस्ताव बनाया गया है गृह विभाग के पास भेजा गया है और गृह विभाग की सहमति के बाद कानून विभाग इसे देखेगा और उसके बाद इसे कैबिनेट के जरिए पास किया जाएगा। यानी कवायद शुरू हो गई है। जिस तरह से नालंदा कांड, cmnitish कुमार का गृह जिले में इतना बड़ा कांड हो गया, तेरह लोगों की मौत हो गई जहरीली शराब पीने से। कई तरह के सवाल उठने लगे सरकार पर, शराबबंदी कानून पर कि आखिर कौन सा ये कानून है, किस तरह का ये कानून है कि लोगों की जान ले रहा है। और जिस तरह से लोग पी रहे हैं और चोरी छिपे भी पी रहे हैं और जेल भी जा रहे हैं, तो इसमें ढील की ज़रूरत है, संशोधन की ज़रूरत है, समीक्षा की ज़रूरत है। तो ये समीक्षा अब हो गई है और मामला अब आगे बढ़ रहा है, नया कानून आने वाला है। हम आपको बताएं, जैसा कि खबरें हैं, हाल ही में जहरीली शराब से हुई मौत के बाद बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष ने शराबबंदी कानून को लेकर सवाल खड़ा किया था और इस पर खूब विवाद भी हुआ। लेकिन अब सरकार के मद्य निषेध और उत्पाद विभाग ने मद्य निषेध और उत्पाद अधिनियम 2016 में संशोधन की तैयारी शुरू कर दी है। इसे विचार के लिए गृह विभाग को भेजा है। उसके बाद विधि विभाग की सलाह ली जाएगी और फिर मुख्यमंत्री यदि सहमति देंगे तो संशोधन के लिए कैबिनेट में लाया जाएगा। तो आपको बता रहे हैं ये बड़ी खबर, शराबबंदी कानून में संशोधन की खबर। इस कानून के तहत अगर छोटे मामले होंगे या कोई पहली बार, जैसा कि खबरें हम आपको बता रहे हैं अंदर की खबर, कि अगर कोई पहली बार शराब पीते पकड़ा जाता है या फिर शराब की गतिविधियों में लिप्त पाया जाता है तो पहली बार उसे जुर्माना देकर छोड़ दिया जाएगा। इस कानून में जो कुछ तब्दीलियां की गई हैं, जैसा कि खबरें हैं आपको बताएं, और उसके बाद दूसरी बार अगर ये गलती करेगा तो शायद कानून वही होंगे, लेकिन पहली बार छूट मिलने जा रही है, आपको बताएं। उसके बाद bihar विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के स्तर पर संशोधन का काम हो रहा है। इसमें शराब बेचने और पीने पर अलग-अलग कोर्ट की व्यवस्था होगी और अपराध के हिसाब से सजा का प्रावधान की कोशिश की जा रही है। शराबबंदी कानून को लेकर सीजेआई ने भी सवाल खड़े किए थे और लगातार इसकी खामियों पर सरकार निशाने पर है। जीतन राम मांझी ने तो कई बार सजा के प्रावधान को लेकर आपत्ति दर्ज कराई है और जेलों में जिस प्रकार से शराबबंदी कानून के तहत कैदियों की संख्या बढ़ी है, वह भी सरकार और कोर्ट के लिए बड़ी परेशानी का कारण बन रहा है। इन सब को देखते हुए सरकार संशोधन की तैयारी करने जा रही है। हालांकि यह कब तक होगा यह देखने वाली बात है। आपको बता दें, शराबबंदी कानून 2016 में लागू किया गया था। इन तमाम दलों ने सर्वसम्मति से इस प्रस्ताव को पारित किया था, लेकिन पाँच साल बाद भी जहरीली शराब से मौत का सिलसिला थम नहीं रहा है और ताज़ा ताज़ा घटनाक्रम तो आप जानते ही हैं नालंदा का, उसके पहले गोपालगंज, मुजफ्फरपुर और सारे कई ज़िलों में इस तरह के जो शराब जहरीली शराब से मौत के मामले सामने आ चुके हैं। तो अब शराबबंदी कानून में ढील देने की तैयारी चल रही है और शराब पीने वालों को और थोड़ी राहत सरकार ज़रूर देगी, हालांकि बहुत ज़्यादा की उम्मीद न करे तो अच्छा है। बने रहिए KASHISH NEWS में के साथ, आपको तमाम खबरों से अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।